अच्छा टीके पहले तो काफी ब्रेकडाउन नजर आया चकोर का क्या पर चोड़ा तो पता है जैसा कि आप लोग पिछले कुछ दिनों से देखी रहें यह सीकुंस बहुत इंपॉर्टेंट है फाइनली चकोर विवान एक होने वाले होते हैं चकोर विवान से मिलने जाती है फिर उनके बीच में कुछ बाते होती है तब पता चलता है कि विवान इमली से प्यार करता है चकोर से प्यार नहीं करता और यह चकोर के लिए बहुत बड़ी बात है क्योंकि उसे लगता था कि 22 सालों से जैसे उसने विवान से प्यार किया वैसे विवान ने भी उससे प्य यादे आती हैं और अपने आप से सवाल पुछती है सब क्यों हुआ मैं इतनी अंधी क्यों थी कि मुझे प्यार मुझसे नहीं करता वो क्यों नहीं दिखाई दिया और यह सारी चीजे तो यह उसका बहुत बड़ा ब्रेकडाउन था और वो मचान भी तोड़ देती कुछ या अपने आपको संभाल सकते हैं तो वह वही जरूवत नहीं है तो वही कहती है उसको और सूरज इसलिए चकुर को समझ पाते है क्यों कि वो भी उसी दौर से गुजर रहे है जिस दौर से चकुर गुजर रही है दोनों ने अपना प्यार कोया है वहीं इमली को खुछ चुका आपको सूरज मिल जाए लाइस दौर और सूरज के बीच में तौर का हेट्रेड जो है सूरज के लिए वह गया नहीं है सूरज ने बहुत बुरे बुरे वो किये उसके साथ में मतलब बहुत रहा है तो आई थिंक अब जब सूरज अपना थोड़ा चेंज दिखाएगा तो वो ट्रांजिस्टिन में टाइम लगेगा चैकोर वो नोटिस करेगी, अब्जर्व करेगी और उसको काफी वक्त है तो I think अभी तो कुछ टाम के लिए दुनों देवदास और देवदासी जोन में रहने वाले कि हमारा प्यार लुट गया हमसे तो यही रहने वाले है पर बन मुसम बर्षा काफी साथ ही देखनी है यह नारे राइटर करते रहते हैं हमारे साथ तो पहले सक थेक्विल था जापर कर अचे कर लिय है बारिष में सूरज के साथ अब तीसरा सीन होगाँ बारिष में तो मैं बारिष में बहुत सेन्स करती हूं विंटर में नहीं, रात के सीन्स नहीं अच्छा लगते हैं, दिन के ठीक है, बट जब बारिश होते हैं, तो वो एड़ करता है, एफेक्ट अड़ करता है, इड़ अड़ एमोशन, लोगों को अच्छा लगता है से देखना कि बारिश में दो प्रेमी मिल रहे हैं तो आइदे किसलिए वो effects के लिए हम बारिश में scenes करते हैं.